देवी चरित्रों के पाट के महात्य में ध्यान इस वरकार करना चाही कि मैं तीन नेत्रों वाली दुर्गा देवी का ध्यान करता हूँ, उनके शिरी अंगों की प्रभाब बिजली के समान है। में सिंग के कंदे पर बैटे हुई भ्यांकर परतीत होती हैं, हाथ में तलवार ढाल लिये हुए अनेक कन्याय उनकी सेवा में खड़ी हैं। में अपने हाथों में चक्र, गदा, तलवार, ढाल, भान, धनुष, पाश और तरजनी मुद्रा धारन किये हुए हैं। उनका सवरूप अगनी में हैं। तथा वे माथे पर चंद्रमा का मुकट धारन करती हैं। देवी बोली देवताओ, जो एकाग्रचित होकर प्रती दिन इन स्तुतियों से मिरा स्तमन करेगा, उसकी सारी भादा मैं निश्चे ही तूर कर दूंगे। जो मधुक एडव का नाश मैसा सुरकावद तथा श्यूंब निश्यूंब के संहार के परसंग का बाठ करेंगे, तथा अश्टमी चतुरदशी और नमी को भी जो एकाग्रचितो कर भक्ती पूरक मेरे उत्तम महात्मे का श्रवन करेंगे, उन्हें कोई पाप छो भी नहीं भोगना पड़ेगा, इतना नहीं नहीं उन्हें शत्रू से, लिटोरे से, राजा से, शष्टर से, अगनी से, तथा जल की राशी से भी कभी भई नहीं होगा, इसलिए सब को एकाग्रचित होकर भक्ती पूरक मेरे इस महात्मे को सदा पढ़ना और सुनना चाहिए, ये पर कार के उत्पातों को शांत करने वाला है, मेरे जिस मंदर में प्रती दिन विधी पूरक मेरे इस महात्मे का पाठ किया जाता है, उस स्थान को मैं कभी नी छोड़ती, वे सदा ही मेरे सन्नीधान बना रहता है, बलीधान, पूजा, होम, तदा, महुस्व के अस्रों पर मेरे इस त्रित्र का पूरा-पूरा पाठ और श्रवन करना चाहिए, ऐसा करने पर मनुश्य विधी को जानकर या बिना जाने भी मेरे लिए जो बली, पूजा या होमादी करेगा, उसे मैं बड़ी परसंता के साथ किरहन करूंगी, शरत काल में जो वार्शिक महापूजा की जा इसमें तनिकवी संदे नहीं है, मेरा ये महात्म, मेरे प्रादर भाव की संदर कताएं, तदा युद्ध में किये हुए मेरे प्राकर्म सुनने से मनुश्य निर्भे हो जाता है, मेरे महात्म का श्रवन करने वाले पुरुष के शत्रू नस्टो जाते हैं, उन्हें कल्यान क की प्राप्ति होती है और उनका कुल आनंदित रहता है सर्वत्र शांती करम में बुरे सपन दिखाई देने पर ग्रह जनित भ्यंकर पीड़ा उपस्थित होने पर मेरा महात्मे श्रमन कीजिए इस सब विधन तदा भ्यंकर ग्रह पीड़ाएं शांत हो जाती हैं और मनिश्यो दोरा देखा हुआ दुस्वप्न शुर्थ सब्न में परिवर्तित हो जाता है बाल ग्रहों से अकरांत होए बालकों के लिए यह महात्मे शांती कारक है तोगा मनिश्यों के संगठन में फूट होने पर यह अच्छी परकार मित्तरता कराने वाला है यह महात्मे पश्व, पुष्प, अर्ध, दूप, दीप, गंद, आधी उत्तम सामगरियों द्वारा पूजन करने से, ब्रामनों का भोजन करने से, प्रति दिन अविशेक करने से, नाना प्रकार के अन्य भोगों का अर्पन करने से, तथा दान्त देने आधी से एक वर्स तक जो मेरी अराध्रा की जाती है, और उस से मुझे जितनी परसंता होती है, उतनी परसंता मेरे इस उत्तम चरित्र का एक बार श्रवन करने मात्र से हो जाती है। शत्रू का भई नहीं रहता। देवताओं तुमने और ब्रह्मरिश्यों ने जो मेरी स्तुतियां की हैं, तथा ब्रह्मा जी ने जो स्तुतियां की हैं, ये सभी कल्यानमी बुद्धी परदान करती हैं, वन में सूने मार्ग में अत्वा दावानल में घिर जाने पर, कुपित राजा के आदेश से वधियां बंधन के स्थान में ले जाए जाने पर, अत्वा महासागर में नाव पर बैठने के बाद भारी तुफान से नाव के डग मगाने पर, और अत्यनत भ्यंकर युद्ध में शस्त्रों का प्रहार होने पर, तथा वेदना से पीडित होन किम बहुना सभी भ्यानक बादाओं के उपस्तित होने पर, जो मेरे इस चरित्र का समरन करता है, मैं मनुष्य संकट से मुक्त हो जाता है, मेरे प्रभाव से सिंग आरी हिंसक जन्तु नस्त हो जाती, तथा लुटेरे और शत्रों भी मेरे चरित्र का समरन करने वाले ध्यान होगी, फिर समस्त देवतावी शत्रों के मारे जाने से निर्भे होकर पहले की हिमाती यग्य भाग का उभोग करते हुए अपने अपने अधिकार का पालन करने लगे, संसार का विद्वांस करने वाले महा भ्यंकर अतुल प्राकर्मी देव शत्रों शुंब तधा मह वले निशुंब के युद्ध में देवी द्वारा मारे जाने पर शेश तेट्य पताल लोक में चले आए, राजन इस परकार भगवती अंबिका देवी निट्या होती हुई वी पुना-पुना प्रगठ होकर जगत की रक्षा करती है, वे ही इस विश्य को मोहित करती है, व वे ही प्रात्ना करने पर संतुष्टो कर विज्ञान एंसम्रिधी पर दान करती है, महापरले के समय महामारी का स्वरूप धारन करने वाली वे महाकाली ही इस समस्त ब्रह्मांड में व्यापत है, वे ही समय समय पर महामारी होती और वे ही सयम अजनमा होती हुई भी संपूरन भूतों की रक्षा करती है। मुनुष्यों के अभ्यूदे के समय वे ही घर में लच्मी के रूप में स्थित होकर उन्नती परदान करती है। वे ही अभाव के समय दृद्धरता बनकर विनाश का कारण होती है। पुष्प, धूप और गंद आदि से पूजन करके उनकी स्तुति करने पर वे धन, पुत्र, धार्मिक, बुध्धी तथा उत्तम गती परदान करती है। रिशी कहती है राजन, इस परकार मैंने तुमसे देवी के अन्प महात्मे का वर्णन किया। जो इस जगत को धारन करती है, उन्द देवी का ऐसा ही प्रभाव है, वे ही विद्या ग्यान उत्पन करती है, भगवान विश्णु की माया सोरूपा उन्भक्ती के द्वारा ही, तुम ये वैश्य तथा अन्यानवी वेकी जन मोहित होती हैं, मोहित हुए हैं तथा आगे भ मोक्षपरदान करती है, मारकंडे जी कहते हैं, मेरा हुनी के ये वचन सुनकर राजा सुरत ने उत्तम वरत का पालन करने वाले उन्द महाभाग महित्शी को परनाम किया, वे अच्जन्त ममता और राज्य अपहरन से बहुत खिन्न हो चुके थे, इसलिए विरक्त होकर वे वैश्य ततकाल तपस्या को चलेगे और वे जगदंबा के दर्शन के लिए नदी के तड़ पर रहकर तपस्या करने लगे। उनका चिंतना रंब किया, वे दोनों अपने शीर के रक्ष से प्रोक्षित बली देते हुए, लगातार तीन वर्स तक संयम पूरो का राधना करते रही। इस पर परसन्न होकर जगद को धारन करने वाली चंडिका देवी ने परतक्ष दर्शन दे कर कहा, देवी बोली राजन, तुम अपने कुल को अनंदित करने वाले वैश्य, तुम लोग जिस वस्तु की अभिलाशा रखते हो। मैं मुझसे मांगो, मैं संतोष्ट हूँ, अता है तुम्हें वैस सब कुछ दूँगी। मारकंडे जी कहते हैं, तब राजा ने दूसरे जनम में नस्ट ना होने वाले राज्य मांगा, तदा इस जनम में भी शत्रों की सैना को बल पूरक नस्ट करके पुना अपना राज्य प्राप्त कर लेने का वरदान मांगा। वैश्य का चित संसार की और से खिन एम विरक्त हो चुका था, और वे बड़े बुद्धी मान थे, आता है उस समय उनने तो ममता और आंता रूप और सक्ती का नाश करने वाला ज्यान मांगा। देव बोली राजन, तुम थोड़े ही दिनों में शत्रों को मार कर अपना राज्य प्राप्त कर लोगे। अब वहां तुमारा राज्य स्थिर रहेगा, फिर मृत्यू के पश्चात तुम भगवान, विवस्वान, सूर्य के अंच से जनम लेकर इस प्रिथी पर सावर्निक मनु के नाम से विख्यात होगे। वह शिवर्य तुमने भी जिस वर को मुझसे प्राप्त करने की इच्छा की है उसे देती हूँ, तुमें मोक्ष के लिए ज्ञान प्राप्त होगा। से जनम ले सावर्नी नामक मनु होंगे।